तो आप लोग का स्वागत है Gulf Idea चैनल में। अगर आप देश दुनिया की खबरों से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। कतर की जो अभी पहली अपडेट आ रही है, 87 लोगों को दोस्तों, जो कि ये 87 लोग मास्क नहीं पहने थे पब्लिक प्लेस में, जहाँ पे फेस मास्क पहनना कंपलसरी है, तो वो 87 लोग को वहाँ पे कार्रवाई के लिए भेज दिया गया है और इन इन 87 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है। अगर दोस्तों आपको जहाँ जिस पब्लिक प्लेस में आपको मास्क पहनना वहाँ पे कंपलसरी है, मैंडेटरी है, वहाँ पे आपको फेस मास्क लगाना ज़रूरी होगा। अगर आप वहाँ पे पकड़े जाते हैं तो आप पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और कतर की जो भी अगली खबर आ रही है, जो कतर चैरिटी है, हर साल वो विंटर के सीज़न में वर्कर लोग के लिए कुछ डिस्ट्रीब्यूट करती करती है, जैसे कि कपड़ा, खाने पीने की चीज़ें और जो फिर दोस्तों फिर आपके लिए गर्म कपड़ा प्रोवाइड की जाती है। वो जो कि कतर चैरिटी की तरफ से हर साल विंटर के मौसम में, ठंडे के मौसम में वर्कर के लिए हर तरह का जो फैसिलिटी है वो दी जाती है। और ये दोस्तों कतर चैरिटी कतर चैरिटी की तरफ से ऑर्गेनाइज की जाती है। जो जो वर्कर को अगर गर्म कपड़ा या फिर और कोई चीज़ की दिक्कत है तो वो कतर चैरिटी की तरफ से फ़ायदा ले सकते हैं। और कतर की जो अभी अगली खबर है, जो वोडाफोन कतर कंपनी है उसने five G M M M I five from Inseego launch कर दिया। मतलब फाइव जी वहाँ पे जो फाइव जी नेटवर्क है वहाँ पे लॉन्च कर दिया है। इसका जो स्टार्टिंग प्राइस होगा सोलह सौ निन्यानवे कतरी रियाल स्टार्टिंग प्राइस है। और दोस्तों ये आज से ये सभी पूरे कतर में ये लागू हो गया है फाइव जी नेटवर्क, आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं। और कतर की जो अभी अगली खबर आ रही है, जो अभी जो अभी बीमारी चल रही थी कतर में, तो वहाँ की जो सरकार है हर महीना जो लिस्ट है लो रिस्क कंट्री का लिस्ट जारी कर रही थी, लेकिन इस बार दोस्तों फिर से सत्रह लो रिस्क कंट्री का लिस्ट जारी हो गया है। इसमें कौन कौन सा देश है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। जो पहली देश है Oman, Brunei Darussalam, Thailand, China, Hong Kong, China, Macau, China, Vietnam, Malaysia, South Korea, Singapore, Japan, Myanmar, Australia, New Zealand, Mexico, Cuba, Mauritius, Iceland, Ireland. ये ये सत्रह देश जो दोस्तों जो लो रिस्क कंट्री में शामिल हो गया है। इस देश से कोई भी कोई भी अगर शख्स आना चाहते हैं कतर तो वह आ सकते हैं, उसके लिए वीज़ा उस, उसके लिए वीज़ा डायरेक्ट मिल जाएगी। और कतर की जो अभी अगली खबर है, जो कतर नेशनल डे है वो हर साल कतर नेशनल डे मनाई जाती है। तो इस साल भी दोस्तों बहुत ही अच्छे से कतर में कतर नेशनल डे मनाया गया, जो कि हेलीकॉप्टर के थ्रू मनाया गया। और दोस्तों जो लोग जिस सत्रह देश को आने की परमिशन मिली है वो उन दे उन सत्रह देशों को आप वो डायरेक्ट वीज़ा ले सकते हैं। दोस्तों इसी तरह रोज़ गल्फ़ की जान, जानकारी लेना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।